The more you read the more things you will know and the more you learn the more places you will go. So कैसा लगा ये राइम? चलिए इसी के साथ स्टार्ट करते हैं आज का ये क्वेश्चन Factorization का, ठीक है। Factorization x cube plus three x square plus thirty two x plus twenty, इस चीज़ को आपको फैक्टराइज करना है। एंड, uh, उसके बाद दिया है if it is given that x plus two, x plus two is its factor. Factor मतलब x प्लस टू का मल्टीपल है ये, ठीक है, मतलब वो किसी नंबर के साथ मल्टीप्लाई होकर ये बन रहा है। तो इसको हम लोग दो तरीके से करेंगे, ठीक है। एक तो सबसे बेसिक जो है वो लॉन्ग डिवीजन मेथड, ठीक है। तो, तो ये long division method, long division method में क्या करना है, थोड़ा स्पेस ज़्यादा लेगा ये, चलो ट्राई करते हैं यहाँ पे। Plus thirteen x square plus thirty two x plus twenty, तो इसको x प्लस टू से डिवाइड करना है और यहाँ पे जो आएगा वो उसका अनदर फैक्टर जो भी होगा। तो x को कितने से मल्टीप्लाई करेंगे, एक्स स्क्वायर से, तो यहाँ आ गया एक्स क्यूब। अब उससे किए हैं तो आप लोगों को ये जानना है, जो लोग भूल चुके हो वो देख लो कि इसको फिर इससे भी किया जाता है। तो एक्स स्क्वायर को टू से करेंगे तो टू एक्स स्क्वायर, ठीक है। उसके बाद इस तरह से चलता जाएगा। हम लोग को पहला वाला को कट करते जाना है, दूसरा वाला जो भी आएगा उसको बगल में लिखते जाना है। ये माइनस होगा, ठीक है, ये तो कैंसिल हो गया। उसके बाद ये प्लस माइनस माइनस, अब इसका साइन ये हो चुका है, बहुत से स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं। अब इसका साइन ये हो चुका है, thirteen minus two eleven, eleven x square, और यहाँ पे आप इसको भी कैरी डाउन कर लो, ये कैरी हो गया थर्टी टू। अब उसके बाद देखो x को किससे मल्टीप्लाई करेंगे कि एक्स स्क्वायर आएगा, तो हम लोग करेंगे इलेवन से, तो इलेवन आएगा और x, eleven x into x is equals to eleven x square. अब इसको इससे भी करना पड़ेगा, तो इलेवन टू ज़ा twenty two, twenty two x, twenty two x, इसको यहाँ से हम लोग सब्ट्रैक्ट किए तो ये तो कैंसिल हो गया, और thirty two minus twenty two is equals to ten, क्यों? क्योंकि प्लस माइनस है यहाँ पे, ठीक है, और साइन बड़ा वाला का, ठीक है, वैसे पॉजिटिव देना जरूरी नहीं है। उसके बाद आप इसको कैरी कर लो, ये हो गया प्लस ट्वेंटी। अब x प्लस टू, x को किससे, आपको देखो टू को नहीं ध्यान देना है, पहला वाला को कैंसिल करने के लिए x को किससे मल्टीप्लाई करेंगे कि टेन एक्स आएगा, तो प्लस टेन से, तो ये हो गया टेन एक्स, और इसके वजह से फिर इसको मल्टीप्लाई करना पड़ा टेन को टू से, टेन टू ज़ा ट्वेंटी, तो ये पूरा पूरा कैंसिल हो गया, ठीक है, ये पूरा कैंसिल कैंसिल, नीचे कुछ भी नहीं बचा। तो कुछ भी नहीं बचा मतलब ये फैक्टर है, अगर कुछ बच जाता मतलब ये फैक्टर नहीं था, हम लोग को वो रिमाइंडर दे रहा है, समझ रहे हो। आपको मैं शॉर्टकट यहाँ पे बताता हूँ, जैसे कि यहाँ 16 को डिवाइड कर रहे हैं, अ, 5 से, तो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, यहाँ रिमाइंडर बच रहा है, इसका मतलब 5 के टेबल में 16 नहीं आता है। लेकिन वही अगर मैं 15 को डिवाइड करूँ तो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, यहाँ कुछ नहीं बच रहा है, इसका मतलब 5 के टेबल में 15 आता है, ठीक है। तो सेम वैसे ही हम लोग यहाँ पे किए, इसका मतलब कि ये वाला जो है इसका फैक्ट, ये भी इसका फैक्टर है, this is also the factor of this polynomial जो भी ये दिया हुआ है ना।
तो अब हम लोग को क्या करना है, पूरा पूरा निकालने के लिए आप इसको डायरेक्ट ऐसे लिख सकते हो कि इसका जो फैक्टर है वो क्या क्या है, x प्लस टू है एक तो जो ऑलरेडी दिया हुआ है, और ये है x square plus eleven x plus ten, ये हो गया। अब हम लोग क्या करेंगे, इसको और ज़्यादा ये स्प्लिट हो सकता है कि नहीं, फर्दर हो सकता है, ठीक है। तो देखो मैं इसको इरेज कर रहा हूँ, आप लोग स्क्रीनशॉट ले लेना, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक इरेज करता हूँ तभी बना पाऊंगा। उसके बाद देखो ये x प्लस टू को तो और फर्दर कुछ कर नहीं सकते क्योंकि ये लीनियर फॉर्म में है। उसके बाद देखो ये क्या हो सकता है, शॉर्टकट से भी कर सकते हैं, लेकिन मैं आप लोगों को बेसिक तरीके से बता रहा हूँ। ये कौन सा दो नंबर है जो यहाँ पे ऐड होके 11 देगा और यहाँ मल्टीप्लाई होके 10 देगा। तो टेन वन ज़ा टेन, टेन वन ज़ा टेन और ten plus one eleven, ten plus one eleven. तो ये हुआ बेसिक तरीका, बिल्कुल बेसिक, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे इसको ये सारा चीज़ हम लोग एज इट इज़ लिखेंगे और ये x दोनों से मल्टीप्लाई होगा और ये साइन भी, ठीक है, साइन आप लोग इग्नोर मत करना। तो यहाँ तो क्योंकि पॉजिटिव है तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो ten x plus x one ज़ा एक्स प्लस टेन। अभी देखो यहाँ से x अगर कैरी निकालेंगे, लेकिन इसको इग्नोर नहीं करना है, इसको भी आप नोट डाउन कर दो। तो x अगर कैरी निकालेंगे तो क्या होगा, x प्लस टेन और यहाँ कुछ भी नहीं कैरी निकालना, कुछ भी नहीं मतलब प्लस वन, आप लोग दिमाग में ये रखना प्लस वन, वैसे कुछ भी नहीं होता है, ठीक है। तो x प्लस टेन ये हो गया। अब इन दोनों टर्म में से ये जो टर्म है और ये जो टर्म है इसमें से x प्लस टेन बाहर निकालेंगे, ठीक है। तो x प्लस टेन अगर मैं बाहर निकाल लेता हूँ तो यहाँ से सिर्फ x बचेगा और यहाँ कुछ भी नहीं मतलब प्लस वन, ठीक है। ये हो गया सारा का सारा इसका फैक्टर। अब ये फर्दर स्प्लिट नहीं किया जा सकता है, ठीक है। तो these are the three factors of this polynomial. अगर बोला, बोला जाए कि x का वैल्यू क्या आएगा, ये तो आपसे क्वेश्चन नहीं पूछा गया है, लेकिन अगर पूछा जाता तो इसको जीरो के सामने रखते तो कितना आता, x is equals to minus two. इसको जीरो के सामने अगर रखा जाता तो x is equals to minus ten, और इसको अगर रखते तो x is equals to minus one, ठीक है। सो ये आ गया, ठीक है। अभी मैं एक आपको बहुत खास बात बताना चाहता हूँ, इंटीग्रल थ्योरम। इंटीग्रल थ्योरम बस वो आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, यहाँ से बताना चाहता हूँ ये जो भी वैल्यूज़ आया है आप एक चीज़ ऑब्जर्व करो, ये माइनस टू है, माइनस टेन है और माइनस वन है। ये किस चीज़ का फैक्टर है इसमें से, इसमें से आप देखना जो भी आपका आंसर आता है ना वो हमेशा इसका फैक्टर होता है, ठीक है। अगर यहाँ पे वन हो तो, यहाँ पे अगर वन के अलावा कुछ और चीज़ होगा तो फिर हम लोग उसको डिवाइड करते हैं, इसको इससे डिवाइड करते हैं। वैसे तो आप ट्वेंटी को अगर वन से डिवाइड करो तो ट्वेंटी ही आएगा, और ट्वेंटी का बहुत सारा फैक्टर होता है। ट्वेंटी का क्या क्या फैक्टर होता है, ट्वेंटी का फैक्टर मैं यहाँ, यहाँ पे, यहाँ दिख रहा है क्या, यहाँ पे ये, ठीक है ना, दिख रहा है यहाँ पे। तो ये वन टू फाइव, टेन, ट्वेंटी, ठीक है। ट्वेंटी का ये सारा फैक्टर होता है और फोर भी होता है, ठीक है, फोर भी होता है, ठीक है। तो वन के टेबल में, टू के टेबल में, फोर, फाइव, टेन, ट्वेंटी, इन सारे टेबल्स में आता है। तो आपको प्लस सिर्फ नहीं लिखना है, प्लस और माइनस दोनों लिखना है। Plus minus, plus minus, plus minus, plus minus, plus minus, इसी को बोलते हैं इंटीग्रल थ्योरम। मतलब आपका आंसर, सपोज मेरा आंसर यहाँ पे थ्री आ जाता है, x is equals to minus three, है ना, आंसर हम पूरे कॉन्फिडेंस के साथ ले आते, लेकिन बाद में ये चीज़ जरूर चेक करना कि क्या थ्री के टेबल में ट्वेंटी आता है, नहीं, मतलब आपका आंसर गलत है, ठीक है। तो इसको बोलते हैं इंटीग्रल थ्योरम। इससे आपको ये पता चल जाएगा कि आपने जो आंसर x का वैल्यू लाया है वो सही इसमें से है या नहीं है। अगर यहाँ पे वन हो तो, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है। तो इसको मैं एक और अनदर मेथड से करने वाला हूँ, ये तो लॉन्ग डिवीजन मेथड था, तो चलिए इसको मैं इरेज करता हूँ। हम्म, और दूसरा मेथड क्या होगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के बच्चों के लिए, ठीक है। स्कूल वाले हैं तो ये इस मेथड को फॉलो करें तो ज़्यादा बेटर होगा, जो मैं अभी इरेज कर रहा हूँ। हाँ, तो चलो दूसरा वाला मेथड क्या है इसका, हम लोग x plus two, x plus two है, इसको मैं यहाँ पे ऐसे लिखता हूँ, मैंने एक वीडियो इसके ऊपर डाला है जो thirty two x plus twenty. तो देखो यहाँ पे हर जगह पे x plus two, x plus two आप लिखते जाना, ठीक है। मैं भी फिलहाल बस तीन बार लिखता हूँ, शायद तीन बार काम आ जाए या उससे ज़्यादा। तो यहाँ पे क्या ऐसा मल्टीप्लाई करूँगा कि ये क्यूब बन जाए, एक्स स्क्वायर, ठीक है ना। अब कुछ एक रफ सेक्शन लेना आप अपने कॉपी में, जो उसके एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा चीज़ भी जो बनेगा ना वो भी लिखते जाना है। तो ये मेरा क्या बनते जा रहा है, एक्स क्यूब बन गया। वापस ऊपर दे, देखो चेक करो, एक्स क्यूब बन गया और ये two x square, two x square मेरा एक्स्ट्रा बन गया इसको मैच करने के वजह से। उसके बाद आप देखो यहाँ पे टू एक्स स्क्वायर बना है, यहाँ कितना चाहिए थर्टीन एक्स स्क्वायर, तो यहाँ कितना लेना होगा फिर, टू एक्स स्क्वायर पहले से है और चाहिए थर्टीन एक्स स्क्वायर, मतलब यहाँ पे कितना मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, हम्म, यहाँ पे टू एक्स स्क्वायर और थर्टीन इलेवन करना पड़ेगा, है ना। तो अगर इलेवन एक्स स्क्वायर हो जाएगा, देखो इसलिए रफ करना जरूरी है, इलेवन एक्स स्क्वायर हो जाएगा तो दोनों ऐड होके क्या हो जाएगा, ये जो हमें चाहिए ये तो हो गया, यहाँ से मिल गया। तो इलेवन एक्स स्क्वायर करने के लिए यहाँ पे किससे मल्टीप्लाई करना होगा, इलेवन एक्स से, सही है। Eleven x into x is equals to eleven x square जो कि आ गया, और पहले से क्या था हमारे पास टू एक्स स्क्वायर, तो दोनों मिलके क्या हो गया थर्टीन एक्स स्क्वायर, मतलब इसका काम खत्म, ये पूरा हो गया कैंसिल। लेकिन इलेवन एक्स दिए तो इसके वजह से एक एक्स्ट्रा चीज आ गया, क्या आ गया, इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू एक्स। अब देखते हैं आगे, हमें चाहिए थर्टी टू एक्स, है ना, आ गया है ट्वेंटी टू एक्स, तो कितना एक्स्ट्रा चाहिए, टेन एक्स चाहिए। टेन एक्स मतलब कि यहाँ पे किससे मल्टीप्लाई करना होगा, टेन से, ठीक है। तो टेन को जब एक्स से किया तो टेन एक्स आ गया और ये दोनों हो गया थर्टी टू एक्स, ठीक है, और इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू और ये टेन एक्स, सही है। अब इसके वजह से क्या चीज़ एक्स्ट्रा आ गया, टेन टू ज़ा ट्वेंटी एक्स्ट्रा आ गया, यहाँ पे हमारा ट्वेंटी एक्स्ट्रा आ गया। और यहाँ पे क्या चाहिए था, ट्वेंटी ही चाहिए था, मतलब कुछ भी आपको एक्स्ट्रा कुछ देने का जरूरत नहीं है यहाँ पे, ठीक है, बिल्कुल जरूरत नहीं है। अब आप बताओ x प्लस टू अगर फैक्टर होता है, x प्लस टू एक्स प्लस टू फैक्टर है, है ना, एक्स स्क्वायर इसके साथ मल्टीप्लाई हो रहा है, इसके साथ, तो आप सबसे कॉमन निकाल दो। अगर आपने जो बनाया अपने हिसाब से, हम लोग ये करते गए करते गए ये मैच करवाने के लिए, और लास्टली देखें कि यहाँ पे सारा सारा कंप्लीट हो जा रहा है, तो अब हम सब में से हर टर्म में से एक्स प्लस टू कॉमन निकाल लेंगे, ठीक है। चलो देखो एक्स प्लस टू अगर कॉमन निकाल लिया जाए तो क्या बचेगा, x square plus eleven x plus ten. अगर अभी आप पिछले वाले स्क्रीनशॉट लिए होंगे या आपको याद होगा तो देखना यही आया था नंबर, ठीक है हमारा। और इसको फिर अगेन फर्दर अगर स्प्लिट करेंगे शॉर्टकट मेथड से, शॉर्टकट मेथड में क्या होता है, शॉर्टकट मेथड में प्लस प्लस अगर हो, मैं बता रहा हूँ आपको शॉर्टकट यहाँ पे, वहाँ पे बेसिक से बताया था, यहाँ शॉर्टकट बताता हूँ। इसको आप नोट डाउन कर लो डायरेक्ट ये वाला, और यहाँ पे आप एक्स लिख दो दो बार, ठीक है, क्योंकि एक्स ही आने वाला है। और यहाँ पे देखो कौन सा दो नंबर मल्टीप्लाई होके इलेवन आता है, कौन सा दो नंबर ऐड होके इलेवन आता है, ऐड है ना, और वही दो नंबर यहाँ पे मल्टीप्लाई होके टेन आता है। तो टेन वन ज़ा टेन, टेन प्लस वन इलेवन, आप यहाँ पे टेन पुट कर दो, यहाँ पे वन। अब यहाँ साइन क्या होगा वो सबसे बड़ा इशू है। तो प्लस प्लस में हमेशा प्लस प्लस होता है, ठीक है। देखो आ गया, यही आपका फैक्टर था पिछला वाला में। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के बच्चों के लिए, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही रहने देते हैं। Thank you, thanks for watching.